Hello dear students, welcome back to my channel Ajeet study centre. तो आज के इस वीडियो में हम लोग class 10th के प्रश्नावली 8.4 के प्रश्न संख्या पाँचवा के दूसरा को सोल्व करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखिए। तो प्रश्न में है हमारा cos A by one plus sine A plus one plus sine A by cos A equal to two sec A. इस प्रश्न को क्या करना है कि हमें प्रूव करना है, प्रूव करना है कि एल एच एस जो है वो आर एच एस के बराबर है। बराबर के जो बायां साइड रहे उसको बोलते हैं एल एच एस और बराबर के जो दाहिना साइड रहता है उसको बोलते हैं आर एच एस। तो क्या करेंगे कि इस एल एच एस को सोल्व करके आर एच एस लाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ले लेते हैं एल एच एस को। एल एच एस में है cos A by one plus sine A और है plus one plus sine A by cos A. ये हो गया हमारा एल एच एस। इसको सोल्व करेंगे और हम लाएंगे टू सेक ए। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर, ये यहाँ पर कॉस ए और यहाँ पर है बाय में वन प्लस साइन ए, यानी कि कॉस ए यहाँ पर और कॉस ए यहाँ पर, वन प्लस साइन ए यहाँ पर और वन प्लस साइन ए यहाँ पर। तो हम क्या करेंगे कि इसको हम लोग भिन्न का जोड़ बनाएंगे। तो भिन्न का जोड़ हम लोग कैसे बनाते हैं, सबसे पहले एक लाइन खींचेंगे और फिर हरों का एलसीएम लेंगे। जब हम लोग वन प्लस साइन ए और कॉस ए का एलसीएम लेंगे तो इसका एलसीएम हो जाएगा कॉस ए और इसको हम लोग रखेंगे इनटू में वन प्लस साइन ए। अब यहाँ ध्यान दीजिए वन प्लस साइन ए से भाग देंगे इसमें तो वन प्लस साइन ए और वन प्लस साइन ए ये क्या होगा, कट जाएगा और फिर यहाँ पर बच जाएगा कॉस ए। अब क्या करना है कि कॉस ए का गुना कॉस ए में करेंगे तो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए, बीच में यहाँ पर प्लस का चिन्ह तो प्लस का चिन्ह दिए। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए कॉस ए यहाँ पर और cos A into one plus sine A यहाँ पर, कॉस ए और कॉस ए कट जाएगा तो ये बचेगा वन प्लस साइन ए और वन प्लस साइन ए का गुना करेंगे वन प्लस साइन ए में तो ये हो जाएगा वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर। यहाँ पर ध्यान दीजिए ये है एक प्लस साइन ए, ए के जगह पर अगर हम एक माने और बी के जगह पर माने साइन ए तो ये हो गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो इसको हम लोग तोड़ेंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर में, तो ये हो गया देखिए cos square A plus A के जगह पर एक माने हैं तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है A square plus B square plus two A B. तो ए स्क्वायर यानी कि एक का स्क्वायर plus B square यानी कि sine square A plus two A B यानी कि दो का गुना करेंगे एक में और साइन ए में, तो ये हो जाएगा टू साइन ए और बटा में है cos A into one plus sine A. अब यहाँ ध्यान दीजिए cos square A plus sine square A, cos square A plus sine square A का फॉर्मूला क्या होता है, एक होता है। Cos square theta plus sine square theta या तो sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है। तो इसको हम लोग साथ में रखेंगे। चलिए यहाँ पर लिख देते हैं sine square A plus cos square A. इसको हम पहले लिख सकते हैं क्योंकि ये भी प्लस में है और ये भी प्लस में है। प्लस एक का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा एक प्लस टू साइन ए और बटा में cos A into one plus sine A. Sine square A plus cos square A बराबर हो जाएगा एक, तो यहाँ पर लिख दिए एक प्लस ये वाला हो गया एक और प्लस टू साइन ए, तो ये हो गया टू साइन ए और बटा में cos A into one plus sine A. एक और एक को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा दो प्लस टू साइन ए बटा में cos A into one plus sine A. अब यहाँ ध्यान दीजिए यहाँ भी दो है और यहाँ भी दो है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि दो को कॉमन निकाल सकते हैं। तो जब यहाँ से दो को हम कॉमन निकाल दिए तो यहाँ पर बच गया वन और ये प्लस का चिन्ह, फिर दो को बाहर निकाल चुके हैं तो यहाँ पर बचा साइन ए और बटा में cos A into one plus sine A. अब यहाँ ध्यान दीजिए वन प्लस साइन ए अंश में और वन प्लस साइन ए हर में, तो ये जो वन प्लस साइन ए है और ये वन प्लस साइन ए ये जो है कट गया। अब यहाँ पर बचा टू बाय कॉस ए। यहाँ पर ध्यान दीजिए ये जो है वो मेन बटा का चिन्ह है, तो यहाँ पर टू बाय कॉस ए को हम लोग लिख सकते हैं वन बाय सेक ए अब यहाँ ध्यान दीजिए, ये जो दो है वो अंश में है तो हर में हम लोग एक लिख सकते हैं, और ये जो एक बटा सेक ये है, ये जो है मेन भाग का चिन्ह है तो ये गुना में बदलेगा, तो यहाँ पर गुना का चिन्ह दिए। और भिन्न के भाग का नियम है कि गुना में बदलकर उसका जो अंश होता है वो हर बन जाता है और हर जो होता है वो अंश बन जाता है। तो ये जो हर है सेक ये वो अंश बन जाएगा, एक अंश में है तो वो बन गया हर। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए two sec A, two sec A, ये हमारा हो गया आर एच एस। यानी कि इसको सोल्व करने पर, इस एल एच एस को सोल्व करने के बाद हमारा आ गया टू सेक ए। यहाँ पर देखिए टू सेक ए आ गया, तो यहाँ पर हम लिख देंगे L H S is equal to R H S, hence L H S is equal to R H S proved. तो स्टूडेंट्स आई होप कि आपको ये प्रश्न अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी Subscribe करें। धन्यवाद।